लव कुश का जन्म कहाँ हुआ था? वाल्मीकि के आश्रम में। मंदोदरी की माता का क्या नाम था? हेमा। शिखरास्त्र, क्रौंचास्त्र और सौम्यास्त्र श्री राम को किसने दिए थे? विश्वामित्र ने। महर्षि परशुराम किसके अवतार थे? विष्णु के। कुश कहाँ के राजा थे? कुश स्थली। शिशिर नामक अस्त्र किस देवता का है? सोम। लंका जाने हेतु समुद्र पर सेतु बांधते समय श्री राम ने किस देवता की आराधना की थी? शिव की। मनु का अस्त्र इनमें से कौन सा है? सीतेषु। सीता के स्वयंवर की क्या शर्त थी? शिव का धनुष उठाना। खर और दूषण कहाँ रहते थे? दंडक वन में। ऋषि अगस्त्य कहाँ रहते थे? दंडकारण्य वन में। रामायण का सबसे बड़ा कांड कौन सा है? बालकांड। रामायण में कुल कितने कांड हैं? 7 कांड। पहली बार रामायण किसने लिखी थी? वाल्मीकि ने। उस धनुष का नाम बताइए जिसका उपयोग भगवान राम ने सीता स्वयंवर में किया था। पिनाक। लव और कुश की परवरिश किस ऋषि के आश्रम में हुई थी? ऋषि वाल्मीकि के। राजा दशरथ की कौन सी रानी उनके साथ युद्ध में भाग लिया करती थी? कैकेयी। लव और कुश किसके पुत्र थे? भगवान राम के। लक्ष्मण जी जब युद्ध में मूर्छित हुए थे तो हनुमान जी कौन सा पर्वत उठा लाए थे? द्रोणगिरी पर्वत। लक्ष्मण जी के पुत्रों के क्या नाम थे? अंगद और धर्मकेतु। लंकापति रावण के सेनापति का क्या नाम था? प्रहस्त्र। लक्ष्मण की पत्नी उर्मिला के माता पिता का क्या नाम था? जनक और सुनैना। प्रभु श्री राम के आज्ञा से माता सीता को वन में कौन छोड़ने गया था? लक्ष्मण। वानर राज सुग्रीव की पत्नी का क्या नाम था? रूमा। मंदोदरी किसकी पत्नी थी? लंकापति रावण। मंदोदरी के प्रथम पुत्र का क्या नाम था?
नरांतक। बाली के वध के पश्चात श्री राम ने सुग्रीव को कहाँ का राजा बनाया था? किष्किंधा। श्री राम और लक्ष्मण जी किस ऋषि के साथ जनकपुर गए थे? ऋषि विश्वामित्र। भरत के पत्नी का क्या नाम था? मांडवी। रामायण महाकाव्य की रचना ऋषि वाल्मीकि ने मूल रूप से किस भाषा में की थी? संस्कृत। अहिल्या को शाप से मुक्त किसने किया था? श्री राम ने। रामायण में हनुमान जी को उनकी खोई हुई शक्तियों का स्मरण किसने कराया था? जामवंत ने। कुबेर के पास मौजूद किस विमान को रावण ने युद्ध करके छीन लिया था? पुष्पक विमान। जब रावण माता सीता का हरण करके ले जा रहा था तब किस पक्षी ने उसे रोकने की कोशिश की थी? जटायु ने। हनुमान जी ने लंका में किसके घर को छोड़कर संपूर्ण लंका में आग लगा दी थी? विभीषण। रामायण में भगवान शंकर किस अवतार में मौजूद थे? हनुमान। श्री राम को वनवास में भेजने की अहम भूमिका किसकी थी? मंथरा की। हनुमान जी ने माता सीता को अशोक वाटिका में श्री राम की निशानी के रूप में कौन सी वस्तु दी थी? अंगूठी। युद्ध में लक्ष्मण जी किसके बाण लगने से मूर्छित हो गए थे? मेघनाथ। लंका में हनुमान जी को किस अस्त्र से बंदी बनाया गया था? ब्रह्मास्त्र। और अगर आप रामायण gk का पार्ट 1 और पार्ट 2 देख लेते हैं तो दोबारा आपको कभी रामायण gk नहीं देखना पड़ेगा, क्योंकि मैंने पूरा कंप्लीट रामायण gk बना दिया है, जिसे आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं, या फिर आपके स्क्रीन पर वीडियो दिख रही होगी, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं।